हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है भैषुंग और आपका बहुत बहुत स्वागत है jnv mantra पर। बच्चों 2025 वाला फॉर्म क्लास सिक्स के लिए कब तक आएगा, किस महीने में आ जाएगा, मैं आपको बताने वाला हूं इसी वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को पूरा देखिएगा बच्चों, वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट। और चलिए मैं शुरू करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि फॉर्म जो है कब तक आ जाएगा, कैसे भरा जाएगा, डॉक्यूमेंट्स क्या लगने वाले हैं और आयु क्या होनी चाहिए। ये सारी जो जानकारी आपको इसी वीडियो में, और बहुत छोटा सा ये वीडियो रहेगा, बहुत बड़ा नहीं रहेगा, तो प्लीज़ पूरा देखिएगा बच्चों, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले हम फॉर्म की बात करें कि फॉर्म की जो संभावित तिथि है वो क्या होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें फॉर्म की संभावित तिथि की बच्चों, तो मैं यहाँ पर आपको बता दिया हूँ 25 जून 2024। जी हाँ बच्चों, इसी जून महीने में आप सभी की जो फॉर्म है jawahar navodaya vidyalaya वाला, वो पूरा उम्मीद यही है कि इसी जून महीने में 25 तारीख तक पूरा जो है आपका आने का उम्मीद है, 25 जून तक बच्चों, ठीक है। और फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है बच्चों वो 10 अगस्त 2024, ठीक, 10 अगस्त 2024 को आपका जो है फॉर्म भरने की अंतिम तिथि, ये मैं आपको बता दिया। और ये बिल्कुल बेटा जो है क्या आपका संभावित तिथि है, ठीक है। आप याद रखिएगा कि ये संभावित तिथि है, ठीक है। और यहाँ पर आपको मैं बता दे रहा हूँ, फॉर्म जो है बिल्कुल फ्री में भरा जाता है, इस इस फॉर्म का कोई चार्ज नहीं लिया जाता है।
बच्चों आज हम बात करने वाले हैं jawahar navodaya vidyalaya 2025 के लिए बेस्ट बुक के बारे में, जो कि अग्रवाल एग्जाम कार्ड की है। इस बुक के अंदर आपको तीनों सब्जेक्ट जैसे कि मानसिक योग्यता परीक्षण, अंकगणितीय योग्यता और भाषा परीक्षण, ये तीनों सब्जेक्ट को जोड़ा गया है। और इस बुक के अंदर पूरा थ्योरी जो कि एनसीईआरटी पैटर्न पर होता है बच्चों, उसको जोड़ा गया है। साथ ही साथ इस बुक के अंदर 2800 से भी ज़्यादा प्रश्न आपको दिए गए हैं चैप्टर वाइज, जो कि आपको अभ्यास करने में मदद करेंगे। और इसके बाद इसके अंदर सॉल्व पेपर भी इंक्लूड किया गया है, जो कि 2024 और 2023 को शामिल किया गया है, और वो भी एकदम से नया, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिया गया है, जिसे आप स्कैन करके ये पता लगा सकते हैं कि 2024 के एग्जाम में कौन से प्रश्न पूछे गए हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए। इस बुक के अंदर एक चीज़ जो सबसे बेहतरीन ये है बच्चों कि यहाँ पर देखिए दिया गया विगत वर्षों के सभी पेपर्स के विश्लेषण चार्ट का समावेश, यानी कि इससे आपको ये पता चलेगा कि पिछले जो वर्षों में पेपर हुआ है वो वहाँ पे कौन से क्वेश्चन को पूछा गया है, किस चैप्टर से ज़्यादा। तो ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगा, जो कि मदद करेगा आपको एग्जाम में कम समय में तैयारी करने के लिए। तो बच्चों देर किस बात की, इस बुक के हम बारे में बातचीत करें और बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके आपको मैं दिखा भी दे रहा हूँ कितना अच्छे तरीके से यहाँ पे सब कुछ समझाया गया है। तो देर किस बात की बच्चों, जाइए आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ यहां पर देखिए Amazon, फ्लिपकार्ट और यहां पर बुक की वेबसाइट दिया गया है, उससे भी आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। और एक बात याद रहे बच्चों, यह बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में उपलब्ध है। तो जाइए फटाफट बुक को परचेज करिए और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाइए। धन्यवाद।
बच्चों इस फॉर्म को आप आराम से अपने लैपटॉप, ठीक है ना, लैपटॉप या फिर मोबाइल फ़ोन, घर बैठे आप आराम से मोबाइल फ़ोन से भी इस फॉर्म को भर सकते हैं और इसके साथ ही साथ टैबलेट से भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। उम्र की हम बात करें, बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन है उम्र को लेकर, तो बच्चों मैं बता दूं 10 से 12 वर्ष का उम्र होना चाहिए यदि आप क्लास सिक्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं फॉर्म तब, ठीक है ना, 10 से 12 वर्ष के बीच का होना चाहिए। मान लीजिए आप 13 वर्ष के हैं तो क्लास सिक्स के लिए फॉर्म नहीं भर सकते हैं, या फिर मान लीजिए आप 9 वर्ष के हैं, जब फॉर्म आ रहा है उस टाइम यदि आप नौ, नौ साल के हैं तो फॉर्म कैसे भर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर 10 से 12 वर्ष के बीच का होना चाहिए आयु। और डॉक्यूमेंट की हम बात करें कि डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेगा जब फॉर्म आ जाएगा तो, तो देखिए बच्चों डॉक्यूमेंट्स की हम बात करें तो सबसे पहला तो आपका फोटोग्राफ लगेगा, ठीक है ना, फोटोग्राफ लगेगा। इसके बाद माता-पिता का हस्ताक्षर चाहिए और इसके बाद आपका आधार कार्ड, यानी आधार कार्ड का जो विवरण है वो पूरा चाहिए और आपका अभ्यर्थी का हस्ताक्षर। ये जो है मैं आपको 3-4 जो डॉक्यूमेंट बताया वो 10 से 100 के बी के बीच जो है आपका जेपीजी प्रारूप में अपलोड किया जाता है बच्चों, ठीक है। ये नेट पर क्या की जाती है, अपलोड की जाती है इसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर। जब फॉर्म आएगा तो ये सारी चीज़ें आपको अपलोड करना होगा। तो म-, बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा बच्चों। जब एडमिशन हो जाता है आप सभी का, एडमिशन के समय जब आपका टेस्ट हो जाता है, जब एडमिशन के टाइम ये सारी डॉक्यूमेंट जो है और ज़रूरत पड़ती है, उसके लिए मैं बाद में वीडियो बना दूंगा। अभी के लिए इतना ही आपको डॉक्यूमेंट्स लगता है, ठीक है, ज़्यादा नहीं लगता है। तो I hope कि ये जानकारी आपको समझ में आ गया होगा। एक बार मैं और बता दे रहा हूँ, ये जो डेट है वो संभावित है बच्चों, ठीक है, ये संभावित डेट है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। 25 जून मैं बता रहा हूँ 2024 को ये आपका फॉर्म आने की संभावित तिथि है और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि मैं बता दूं आपको 10 अगस्त 2024 है बच्चों, ठीक है। तो अपना जो डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखिए और पढ़ते रहिए और इसी चैनल के माध्यम से बहुत जल्द मैं आप सभी को वीडियो लाने वाला हूं। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and जय हिंद बच्चों।